zoom, इसको देखो। zoom, इसको देखो।
चलिए अब बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर। Shahrukh Khan ने अपनी फ़िल्म Billu barber का नाम बदलकर controversy तो खत्म कर दी है, लेकिन लगता है कि shahrukh को इस बात से काफ़ी ठेस पहुँची है। zoom को दिए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में shahrukh ने ऐसी controversy से बचने का नया तरीका बताया है। तो चलिए shahrukh से ही जानते हैं कि क्या है उनका ये नया सोल्यूशन।
फ़िल्म के टाइटल को लेकर जब भी आपत्ति होती है, फ़िल्म के निर्माता के दिल पर आरी चलती है। ऐसे ही कुछ सवाल जुड़े हैं billu फ़िल्म को लेकर। आइए shahrukh से खुद जानते हैं इन सवालों के जवाब। shahrukh, सबसे पहले तो zoom में स्वागत है।
Thank you zoom.
अ, billu जैसी फ़िल्म को controversy से इर्द गिर्द कहीं ना कहीं फ़िल्म अफेक्ट होगी लगता है?
Uh, नहीं, मुझे उम्मीद तो नहीं है कि फिल्म इफेक्ट होगी। लीगली हम बाउंड नहीं है कुछ भी करने के लिए, लेकिन, uh, जितना फेयरनेस में था कि अगर barber शब्द से किसी को आपत्ति है तो हमने निकाल दिया है टाइटल्स में से। Freedom of expression is checked by censor, I assume, और राइटली सो। एंड इस बॉडी को अपनी पावर ऐसे दिखानी चाहिए कि भाई हमने जब किया है तो फिर ठीक है, censor board का तो मीनिंग ही होता है कि कोई गलत बात को आगे ना करे। और मैंने उनको रिक्वेस्ट भी किया है अभी कुछ लोगों को कि प्लीज़ एक कमेटी बिठाएँ उसके बाद कि किसी को आपके पास करने के बाद भी आपत्ति है तो वो एसोसिएशन, वो ग्रुप को पहले आपको अपील करना चाहिए। फिल्म की रिलीज से पहले हमको करते हैं तो हम वैसे ही वल्नरेबल होते हैं थोड़े से।
अच्छा shahrukh, जब भी कोई एक्टर जो करता है, चलता है, पहनता है, ट्रेंड बन जाता है। अब हाल फिलहाल हम देख रहे हैं आप मफलर पहन के चल रहे हैं, जो एक ट्रेंड सा चला है, तो ये मतलब सोच समझ के करा है कि फिर ऐसे ही आप?
नहीं, मेरी एक्चुअली मुझे एलए में मेरे को चोट लगी हुई है और, uh, मुझे स्लिंग में रहना पड़ता था। Uh, you know, you have to keep your arm in a sling. So, uh, वहाँ ठंड भी थी, so I would wear a scarf and keep my arm in the sling.
अच्छा shahrukh, ये बताइए, हमने सुना आप अपने बाल का काफ़ी ख्याल रखते हैं और जब भी आउटडोर जाते हैं तो बिस्लेरी से नहाते हैं।
नहीं नहीं, मैं बालों का ख्याल बिल्कुल नहीं रखता हूँ, मैं तो शैम्पू भी यूज़ नहीं करता हूँ। जब हम पोलाची गए तो प्रियन की वाइफ ने मुझे बोला कि तुम एक बात का ध्यान रखना, वहाँ पे पानी से नहाओ ना तो कभी-कभी हार्ड होता है वाटर, तो बाल झड़ जाते हैं। तो चार दिन मैंने पानी उबाल के अपने लिए नहीं, सारे यूनिट के लिए, lara के लिए, irrfan के लिए, because अच्छा नहीं लगता कि हमारी जो हीरोइन है वो, अ, फिल्म के आधे में गंजी हो जाए। सो इसलिए मैंने सोचा फिल्म जो है billu हेयर ड्रेसर के बारे में और उनकी वाइफ अगर, अ, बॉल्ड हो तो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए सबके सब जो थे, अ, प्रॉपर पानी से नहा रहे थे वहाँ पर।
अच्छा shahrukh, ये बताइए, दो दिन बाद फिल्म की रिलीज़ है और उसके एक दिन बाद वैलेंटाइंस डे है, तो shahrukh किस तरह मना रहे हैं अपना वैलेंटाइंस डे?
मैं एक्चुअली, अ, लंदन में होऊंगा, एक, अ, टेलीविज़न चैनल का कार्निवल है जहाँ पर हम फिल्म भी प्रमोट करेंगे billu। अ, सो मैं दो दिन वहाँ पर हूँ, पंद्रह को वापस आऊँगा और, अ, सो वैलेंटाइंस डे मैं ऑडियंस के साथ मनाऊंगा।
फ़िल्म में lara और irrfan भी है, तो कहीं ना कहीं irrfan आप काफ़ी मांगते हैं, सीरियस एक्टर है, he is the best actor of the industry right now.
Uh, actually ये कहना गलत है कि, अ, फिल्म में irrfan और lara भी हैं। एक्चुअली फिल्म में lara और irrfan है और मैं भी हूँ। अ, अ, फिल्म जो है एक्चुअली उस फैमिली के बारे में है, billu की फैमिली के बारे में। billu का किरदार irrfan कर रहे हैं, बिंदिया का कैरेक्टर lara कर रही हैं। मुझे मगर ऐसा लगता है कि irrfan, lara और जो उनके दो बच्चे हैं अगर फिल्म लोगों को बहुत ज़्यादा भाएगी तो उनकी लाइफ की वजह से ज़्यादा भाएगी। एंड इंसिडेंटली, इसलिए हम लिखते भी हैं incidentally starring Shah Rukh Khan, incidentally मैं भी पसंद आऊँगा, जैसे चक दे था।
shahrukh, चलते चलते हमारे ऑडियंस को ये बता दें कि वो अगर फिल्म देखने जाए तो ओपन माइंड से जाए और क्या सोच कर जाए और ये मैसेज क्या देने वाली है फिल्म।
आई थिंक एक रिलेशनशिप की फिल्म है। मुझे यकीन है कि जितनी औरतें देखेंगी या मर्द भी जो देखेंगे उनको कहीं ना कहीं पर अपनी ज़िंदगी का कोई ना कोई लम्हा याद आएगा और कहेंगे अरे यार ऐसा मेरे साथ भी था यार, काश मेरे मेरे लिए फिल्म ये बहुत अच्छी होगी अगर लोग जो हैं ये फिल्म देखने के बाद कोई पुराना बिछड़ा बिसरा दोस्त कहीं से ढूंढ के यार एक फ़ोन करके मैं रमेश से बात तो कर लूँ, एक फ़ोन करके नंदी को हेलो तो कह दूँ।
से बात करने का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much, God bless.